नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में है हमारे पास दो कमाल के दिग्गज फोन। एक तरफ रहता है Realme की तरफ से आने वाला Realme 9 5G जो कि एक 5G फ़ोन है, और दूसरी तरफ रहता है Redmi की तरफ से आने वाला अभी हाल ही में लॉन्च हुआ Redmi Note 11s जो कि एक 4G फ़ोन है। तो यहाँ पर ये दो फ़ोन काफ़ी कमाल के रहते हैं, इनकी प्राइसिंग भी काफ़ी हद तक आ, सेम ही रहती है, लेकिन यहाँ पर फीचर्स में क्या क्या अंतर देखने को मिलने वाला है ये काफ़ी ज़्यादा मायने रखेगा। तो चलिए दोस्तों ओपन कराते हैं इन दोनों ही बॉक्सेस को, लेकिन उससे पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये फोन्स मेरे को मिले हैं डीकेजी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। चलिए ओपन कराते हैं दोनों ही बॉक्सेस को। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे Redmi Note 11s और Realme 9 5G को, जो कि दोनों ही काफ़ी कॉम्पिटिटिव फ़ोन रहते हैं, आपस में कॉम्पिटिट करते हैं दोनों के फीचर। तो फटाफट बॉक्सेस को देखेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी अलग सी पैकिंग देखने को मिल जाएगी। बैक पर आपको कुछ बहुत सी बेसिक सी डिटेल वगैरह दे रखी है, तो इनके बारे में हम लोग आगे जाकर बात करेंगे। तो फटाफट ओपन करते हैं दोनों ही बॉक्सेस को, देखते हैं कि किसमें क्या क्या मिल जाता है। सबसे पहले Redmi में आपको ये एक अलग से सेक्शन देखने को मिल जाएगा और इस सेक्शन के अंदर आपको एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन मिल जाती है और साथ ही ये एक केस कवर के साथ साथ ये एक छोटा सा पेपर वर्क रहता है। तो पेपर वर्क तो किसी खास काम का होता नहीं है और केस कवर को पहले बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी प्यारा सा केस कवर देखने को मिल जाता है, लेकिन फटाफट इसे भी ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पर भी आपको एक अलग से सेक्शन देखने को मिल गया है और इसे बाहर निकालें तो इसमें भी आपको एक केस कवर के साथ साथ कुछ बेसिक सा पेपर वर्क देखने को मिल जाएगा। तो इसे जो है हम निकाल लेते हैं, ये प्रेम पत्रों को कोई पढ़ता तो है नहीं। और अगर हम बात करें भाई इन केस कवर की, तो काफ़ी हद तक इक्वल क्वालिटी लग रही है, दोनों ही लगभग सेम सॉफ्टनेस के रहते हैं, काफ़ी सही रहेंगे दोनों कवर। Realme में आपको हल्का सा ब्लैकिश कवर देखने को मिल जाएगा, जबकि Redmi एकदम प्योर वाइट रहता है और समय के साथ साथ दोनों पीले तो पड़ ही जाएंगे। फ़ोन को निकालकर साइड में रखेंगे क्योंकि पहले बात करनी होगी भाई यहाँ पर एक बार जो है इनकी एसेसरीज के बारे में। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे डिफरेंसेस देखने को मिलने वाले हैं, जिसे आप देखने के लिए एकदम तैयार हो जाइए। सबसे पहले आपको ये चार्जर देखने को मिल जाता है, जो कि साइज़ वाइज काफ़ी हद तक एक जैसा ही लग रहा है। और निकालते हैं भाई इस चार्जर को बाहर और देख पा रहे होंगे कि Redmi और Realme में काफ़ी हद तक साइज़ इक्वल रहता है, बल्कि Realme का आपका थोड़ा सा साइज़ में बड़ा ही है, लेकिन कहीं ना कहीं इनकी आउटपुट रेटिंग में एक बड़ा अंतर आने वाला है। क्योंकि यहाँ पर Redmi आपको देता है 11 volt 3 ampere maximum output rating और यहाँ पर आपको जो है two nine volt two ampere की मैक्सिमम आउटपुट रेटिंग देखने को मिल जाती है। यानी कि Redmi आपको थर्टी थ्री वॉट का फास्ट चार्जर देता है, वहीं दोस्तों Realme में आपको 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और साथ में यहाँ पर दोनों में ही जो है टाइप सी केबल देखने को मिल जाती है, जो कि मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और यहाँ पर दोनों की लेंथ भी मेरे को एक जैसी लग रही है और टाइप सी केबल देखने को मिल गई है, जो कि अगेन एक अच्छी बात रहती है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट ये आता है कि दोनों में ही पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि एक सिमिलरिटी है, लेकिन चार्जिंग कैपेसिटी में थोड़ा सा अंतर है, क्योंकि यहाँ पर आपकी चार्जिंग परफॉर्मेंस थर्टी थ्री what की मिल जाएगी Redmi में और यहाँ पर आपको अट्ठारह वॉट की मिलेगी। तो चलते हैं भाई, सामान को साइड कराते हैं, फ़ोन को सेटअप करते हैं, फिर डिटेल से फ़ोन के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों ही फ़ोन्स को सेटअप करा लिया है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर डिस्प्ले को देखते हैं तो काफ़ी हद तक सिमिलरिटी के साथ साथ डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। साइज़ की बात करी जाए तो रेडमी आपको देता है 6.43 इंचेस का एमोलेड पैनल, वहीं रियलमी में आपको 6.5 इंचेस का आईपीएस एलसीडी पैनल देखने को मिल जाता है। यानी कि डिस्प्ले की क्वालिटी में एक सीधा सीधा अंतर यहाँ पर इनके पैटर्न में मिल जाता है, यानी कि एक तरफ रहेगा एमोलेड पैनल और दूसरी तरफ आपका आईपीएस एलसीडी पैनल रहता है। और अच्छी चीज़ यहाँ पर यह दे रखी है कि दोनों में ही आपको जो है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात रहेगी। वहीं दोनों ही फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ आते हैं, जो कि एक अगेन अच्छी बात है। ऊपर की तरफ दोनों में ही पंच होल देखने को मिल जाता है, जहां पर सेल्फी कैमरा रहेंगे और ये सेल्फी कैमरा दोनों में ही 16 मेगापिक्सल के रहते हैं और इन दोनों से ही आप 1080 पिक्सल की वीडियो 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। यानी कि काफ़ी हद तक सिमिलरिटी यहाँ पर इनके सेल्फी कैमरा में देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ दोनों में ही जो है स्पीकर्स रहेंगे। साइड की अगर बात करी जाए तो दोनों में ही आपके जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर रहेंगे और रेडमी में यहाँ पर आपको वॉल्यूम कीज दे रखी होती हैं। रियलमी में ये वॉल्यूम कीज आपकी दूसरी तरफ देखने को मिल जाएंगी और यहाँ पर दूसरी तरफ दोनों में ही आपको जो है देखने को मिल जाते हैं डेडिकेटेड सिम स्लॉट के ऑप्शन। अपर सेक्शन को देखेंगे तो यहाँ पर रियलमी तो एकदम नीट एंड क्लीन रहता है, लेकिन रेडमी में आपको ऑडियो जैक, स्पीकर्स, एक आईआर सेंसर रिमोट कंट्रोल के लिए और साथ ही एक सेकेंडरी माइक दे रखा होता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए। ये एक अच्छी चीज़ रहेगी। और नीचे की तरफ देखा जाए तो काफ़ी हद तक सिमिलैरिटी रहेंगी और साथ ही साथ डिफरेंसेस भी। यहाँ पर आपको जो है दोनों में ही एक छोटा सा माइक, टाइप सी पोर्ट और स्पीकर्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आपको जो है एक एडिशनल चीज़ देखने को मिल जाती है ऑडियो जैक, जो कि यहाँ पर रियलमी में नीचे की तरफ दे रखी होती है। और यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया था कि रेडमी में ये ऊपर की तरफ रहेगी। तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर रहती है, जहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि यहाँ पर आपको रेडमी देता है स्टीरियो स्पीकर्स के सपोर्ट, जो कि रियलमी में आपको देखने को नहीं मिले। बैक की अगर बात करी जाए तो दोनों के काफ़ी सिमिलर प्लस आप डिफरेंसेस भी कह सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि कलर तो यहाँ पर अलग अलग है, लेकिन दोनों में ही एक चीज़ कॉमन है कि यहाँ पर आपको हल्का हल्का मैट फिनिश दे रखा होता है। पूरी तरीके से मैट फिनिश तो नहीं कह सकते, लेकिन आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट के स्पॉट किसी में भी दिखाई नहीं देंगे। कलर ऑप्शंस आपको अलग अलग दोनों में ही देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ओवरऑल दोनों ही काफ़ी क्लासी फोन लग रहे हैं, जिस बात की मैं यहाँ पर तारीफ करूंगा। ऊपर की तरफ दोनों में ही आपके कैमरा सेटअप रहते हैं और ये कैमरा सेटअप में आपको एक काफ़ी अंतर देखने को मिलने वाला है, क्योंकि रेडमी आपको क्वाड कैमरा सेटअप देता है, जहां पर आपका 108 यानी कि 108 मेगापिक्सल के प्राइमरी लेंसेज रहेंगे। साथ ही दोस्तों अदर कैमरास आपके 8 प्लस टू प्लस टू मेगापिक्सल के होते हैं। रियलमी में ये चीज़ थोड़ी सी अलग होती है, यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमराज मिल जाते हैं। हालांकि सेटअप जरूर आपको क्वाड जैसा लग रहा है, लेकिन इसमें आपको ट्रिपल कैमराज मिल जाते हैं, जहां पर प्राइमरी लेंसेज आपके 48 मेगापिक्सल के होते हैं, अदर कैमराज आपके 2 प्लस टू मेगापिक्सल के रहते हैं। तो एक चीज़ कहीं ना कहीं इनके कैमरा में देखने को मिलने वाली है। दोनों से ही आप जो है 1080 पिक्सल की वीडियो जो है 30 एफपीएस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। भाई चलते हैं फोन के अंदर और देखते हैं कि भाई क्या क्या देखने को मिल गया है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। चलते हैं भाई फोन के अंदर और बात करते हैं कि क्या क्या मिल जाता है। अबाउट फोन सेक्शन यहाँ पर आपको दे रखा होता है और दोनों के ही अबाउट फोन सेक्शन को देखेंगे तो अलग अलग सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आपको रेडमी में एम आई यू आई पर ये आपका काम करता है, वहीं यहाँ पर ये रियलमी यू आई पर काम करता है आपका रियलमी।
9 5G। वहीं दोस्तों दोनों में ही आपको जो है एंड्रॉइड वर्जन की बात करी जाए तो यहाँ पर एंड्रॉइड वर्जन 11 देखने को मिल जाएगा, जो कि समय के साथ साथ आपका अपडेट होता रहेगा। तो ये चीज़ रहती है जो कि एक अच्छी बात रहेगी। वेरिएंट्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। वेरिएंट्स यहाँ पर आपको अलग अलग दो, दोनों में ही देखने को मिल जाएंगे। रेडमी आपको देता है छः चौंसठ, छः एक सौ अट्ठाईस और आठ एक सौ अट्ठाईस के ऑप्शन। वहीं रियलमी में आपको जो है छः चौंसठ और छः एक सौ अट्ठाईस के ऑप्शन देखने को मिलने वाले। एक चीज़ यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मायने रखेगी, वो यहाँ पर इसका प्रोसेसर है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको रेडमी देता है हीलियो का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर और रियलमी देता है डायमेंसिटी का एट हंड्रेड टेन प्रोसेसर, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रोसेसर में डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम इनकी नैनो रिव्यू वेबसाइट के हिसाब से रेटिंग की बात करें तो हीलियो जी नाइन्टी सिक्स की फोर्टी वन होती है आउट ऑफ हंड्रेड आज की तारीख में, और एक सी ग्रेड प्रोसेसर इसे मार्क किया गया है। और डायमेंसिटी एट हंड्रेड टेन की फोर्टी सेवन होती है आउट ऑफ हंड्रेड और एक सी ग्रेड प्रोसेसर इसे भी मार्क किया गया है। यानी कि दोनों ही प्रोसेसर सी ग्रेड के रहते हैं, लेकिन इन दोनों में से कौन बेहतर है ये बात आप समझ गए होंगे। तो ये चीज़ रहती है, दोनों में गेमिंग वगैरह बहुत ही आसानी से की जा सकती है। कैमरास के मामले में यहाँ पर काफ़ी सारा खेल होने वाला है। तो एक काम करते हैं, सामने की तरफ एक छोटा सा फ्लावर पॉट रखा है, इसकी कुछ फोटोज क्लिक करा लेते हैं, फिर आपसे डिटेल से इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने दोनों के नॉर्मल एंगल पर क्लिक कराई है, यानी कि नॉर्मल सेंसर से फोटो क्लिक कराई है, और आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। कलर्स आपको एक जैसे ही लग रहे होंगे काफ़ी हद तक, जो कि एक अपने आप में कमाल की बात है, लेकिन हल्का फुल्का डिफरेंस आपको जरूर से देखने को मिलेगा इनके कलर्स में। चूंकि यहाँ पर सुपर एमोलेड पैनल और आईपीएस पैनल में कॉम्पिटिशन है, तो ऐसे में सैंपल कितने भी इक्वल लग रहे हों, लेकिन कहीं ना कहीं कलर्स थोड़े से अलग रहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर मैंने one, one zero eight mega pixel से फोटो क्लिक की थी और यहाँ पर फोर्टी एट मेगा पिक्सल से फोटो क्लिक, क्लिक की थी। और यहाँ पर अगर आप जूम कराते हैं तो आप देख सकते हैं कि दोनों की जूमिंग क्वालिटी में कमाल का जो है डिफरेंस देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं सीधी सीधी शार्पनेस में तो यहाँ पर आपकी 108 मेगापिक्सल की ज़्यादा है, यानी कि रेडमी थोड़ा सा बेहतरीन परफॉर्मेंस करता हुआ दिखाई देगा। हालांकि ऐसा नहीं है कि 48 मेगापिक्सल किसी से पीछे है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे कि काफ़ी हद तक कॉम्पीट करते हुए दिखेंगे इसके दोनों ही सेंसर, तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर रहती है। अब दोस्तों दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पर सेल्फी कैमरे से ली गई एक फ़ोटो जो कि ये रहती है, और यहाँ पर आप कलर्स में अंतर फील कर पा रहे होंगे। अगर आप टी शर्ट के येलो कलर को देखेंगे तो काफ़ी हद तक यहाँ पर आपके डिफरेंसेस रहते हैं। साथ ही स्किन टोन को अगर आप देख पा रहे होंगे तो शार्पनेस आपकी रेडमी में थोड़ी सी ज़्यादा फील हो रही है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि क्वालिटी भले ही इक्वल लग रही हो, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो कलर का पैटर्न है, जो सैचुरेशन है, एक्सपोजर है, ये सब कुछ आपको अलग अलग देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि आपको किसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी है। अभी आप इनके कुछ पिक्चर सैंपल भी देख रहे होंगे, जहाँ पर आप देख के बताइए कि आपको ओवरऑल इनकी परफॉर्मेंस कैसी लगी है। अब दोस्तों चलते हैं यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में बात कर लेते हैं। थोड़ा सा अनबेस्ड होने वाला है कंपैरिजन। यहाँ पर हम इस फिंगर को लगाएंगे और यहाँ पर हम लगाएंगे इस थंब को और देखेंगे कि भाई कौन तेज़ी से ओपन होता है। तो यहाँ पर सीधी सी बात है, थोड़ा सा ये लेट लगता है रेडमी, तो ये चीज़, ये अंतर आपको देखने को मिल सकता है। फिर भी मैं ट्राई करता हूँ एक बार, हालांकि थोड़ा सा अनबेस्ड, अनबेस्ड ये रहेगा। तो अब की बार जो है देखिए रेडमी तेज़ी से ओपन हो गया। तो ये चीज़ रहती है कि लगभग साथ में हो रहा है, कोई आगे कोई पीछे, कोई बहुत बड़ा अंतर यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है। और इस चीज़ को आप देख पा रहे होंगे कि थोड़ा सा रियलमी मुझे लगता है तेज़ी से परफॉर्मेंस दे रहा है यहाँ पर। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इसके जो है फेस अनलॉक की, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ इनको और अपने सामने लाता हूँ, तो दोनों साथ में ही ओपन हो रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जैसे आप सामने लाते हैं तेज़ी से ओपन होते हैं, बस थोड़ा सा यहाँ पर रेडमी ड्रामेटिक तरीके से ओपन होता है, थोड़ा सा एनिमेशन चलता है, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा डिले फील कर सकते हैं। लेकिन रियलमी काफ़ी तेज़ी से ओपन होता है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों ये तो इसका बेसिक कंपैरिजन था। अभी हम लोग इसके कुछ वीडियो सैंपल्स देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं जाकर कि इन दोनों में से कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहेगा।
तो दोस्तों यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रही है अभी इनके बैक कैमरा से और आप देख सकते हैं ओवरऑल इनकी फुटेज को। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक पॉइंट मेंशन करना चाहूँगा कि यहाँ पर चूँकि डिस्प्ले अलग अलग है तो दोनों की जो वीडियो फुटेज है उसमें आपको एक कलर्स में अंतर देखने को मिल सकता है। तो ये चीज़ मुझे लगता है कि डिस्प्ले की वजह से फील हो रही है और चूँकि मैं हल्का फुल्का वॉक भी कर रहा हूँ तो ऐसे में आप शेक देख सक, देख सकते हैं कि दोनों में ही देखने को मिलेगा, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा शेक देखने को नहीं मिला है, इस बात की मैं थोड़ी सी तारीफ़ करूँगा। तो ओवरऑल इनकी इनकी क्वालिटी काफ़ी बेहतर रहती है। फिलहाल अभी इसे स्विच करते हैं सेल्फी की तरफ और देखते हैं कि वहाँ पर इनकी परफॉर्मेंस क्या रहेगी। तो अभी रिकॉर्डिंग हो रही है यहाँ पर इनके सेल्फी कैमरा से, आप दोनों की ही क्वालिटी को देख सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा कि दोनों में ही जो एक तरीके से एक्सपोजर एडजस्टमेंट है वो बहुत अच्छा है और ख़ास तौर पर अगर हम रेडमी की बात करते हैं तो ये चीज़ आपको काफ़ी पसंद आएगी। हालांकि रियलमी भी काफ़ी हद तक कॉम्पीट कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा एक फेडनेस आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन रेडमी यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई कमी नहीं छोड़ता है। तो ये चीज़ काफ़ी बेहतर रहती है। और अगर हम छाँव की बात करते हैं, चूँकि अभी बाहर की तरफ हल्की सी धूप है, लेकिन छाँव में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये अपने कलर्स को एडजस्ट करते हैं। तो कमेंट करके दोस्तों बताइएगा कि आपको इनकी क्वालिटी ओवरऑल कैसी लगी है। फिलहाल चलते हैं फाइनल रिव्यू की तरफ।
फाइनल रिव्यू के अंदर आपका फिर से स्वागत है। और दोस्तों दो दिग्गज फ़ोन आपस में टकराए और देखते हैं कि भाई कंक्लूजन क्या निकल कर आता है। और रिव्यू शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप यहाँ तक आ चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आ रही हो, इंटरेस्टिंग लग रही हो तो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं कि कौन कौन से पॉइंट मुझे इन फोन्स के अच्छे लगे। सबसे पहले कैमरा की बात करते हैं, 108 मेगापिक्सल, 48 मेगापिक्सल सुनने में बहुत ज़्यादा लग रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है कि कोई बहुत बड़े अंतर देखने को मिले। जूमिंग क्वालिटी में अंतर है, लेकिन बहुत बड़े अंतर कि मतलब 108 मतलब क्या ही होगा ये, तो ऐसा कुछ भी मेरे को यहाँ पर नहीं लगा है। तो अगर आप सेंसर को देख रहे हैं, हालांकि मैं सेंसर पे कभी फ़ोन लेने की सलाह नहीं देता कि मतलब जिसका सेंसर ज़्यादा उसकी क्वालिटी अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, लेकिन अगर आप सेंसर पे देख रहे हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है, दोनों ही फ़ोन आपस में कॉम्पीट कर रहे हैं। पिक्चर सैंपल की बात करते हैं, पिक्चर सैंपल में मेरे को यहाँ पर थोड़ी सी फेडनेस नजर आई है। आ, ऐसा दो वजह से हो सकता है कि ये एक्सपोजर एडजस्ट नहीं कर पा रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। इसके बाद जो पॉइंट आता है, सेकंड पॉइंट आता है, वो यहाँ पर आईपीएस एलसीडी पैनल का आता है कि यहाँ पर आपको आईपीएस एलसीडी पैनल दे रखा है और यहाँ पर आपको एमोलेड पैनल देखने को मिल जाएगा। तो इस बिहाफ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर अगर आप इसके पिक्चर सैंपल देखोगे तो वो ज़्यादा अच्छे लगेंगे इसकी डिस्प्ले पर कंपैरिजन टू इसके। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस आपको देखने को मिल गया है जो कि यहाँ पर इसके पिक्चर सैंपल में मेरे को नजर आया है। इसके बाद बात करते हैं, दोनों ही पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, लेकिन यहाँ पर आपको तैंतीस वॉट मिल जाती है और यहाँ पर अट्ठारह वॉट, ये एक बड़ा अंतर है। और मैं कहूँगा कि ये थोड़ा सा मायने भी रखता है, क्योंकि आज की तारीख में सब चाहते हैं, फ़ोन्स का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और वो फास्ट चार्जिंग सभी चाहते हैं। फास्ट आपको यहाँ पे भी मिली है, लेकिन इसके कंपैरिजन में ये फ़ोन काफ़ी तेज़ चार्ज होगा।
बजाय इसके। तो यहाँ पर कंपनी जो क्लेम करती है 58 मिनट में क्लेम करती है कि 100% तक चार्ज हो जाएगा। तो कभी अगर टाइम मिला तो इसका हम जो है चार्जिंग टेस्ट भी करा देंगे, लेकिन फिलहाल जैसा कंपनी बोलती है वैसा मैंने आपको बताया है। इसके अलावा ये भी फ़ोन आपका ठीक ठाक तरीके से चार्ज होगा, कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। अठारह वॉट भी काफ़ी ठीक रहती है, पहले रेडमी भी अठारह वॉट ही देता था अपने इस तरीके के फ़ोन्स में, तो ये चीज़ें रहती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट अगर हम यहाँ पर उठाते हैं डिस्प्ले का, I P S L C D panel और एमोलेड पैनल में अंतर तो है, और ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अंतर रखेगा। यहाँ पर आपको ये चीज़ फील होगी अगर आप जब भी गेमिंग करेंगे, फोटोज़ लेंगे, वीडियोज़ बनाएंगे, हर चीज़ हर चीज़ में आपको, क्योंकि डिस्प्ले एक ऐसी चीज़ है कि प्रोसेसर ऊपर नीचे होगा चल जाता है, इतना अंतर नहीं आता, लेकिन डिस्प्ले आपके आंखों के सामने रहती है और डिस्प्ले मुझे लगता है कि एमोलेड बेहतर मानी जाती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक तरफ शिफ्ट हो जाता हूँ कि मेरे को इसकी डिस्प्ले अच्छी लगी है कंपैरिजन टू इसके, तो ये चीज़ रहती है। बाकी सारी चीज़ें मुझे इक्वल ही लगी हैं। प्रोसेसर में हालांकि थोड़ा सा अंतर है, लेकिन कोई बहुत बड़ा अंतर है ऐसा नहीं है। फाइव जी का सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है, ये एक बहुत मायने रखेगा। तो ये फोर जी है, ये फाइव जी है, लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट मैं मेंशन करना चाहूँगा कि अगर आप फ़ोन पर ईयर बदलते हो, हर साल आप कुछ नया ट्राई करते हो, तो आप फोर जी में भी चले जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि फाइव जी हो सकता है ईयर एंड तक आए और अभी तक कोई अता पता नहीं है। तो यहाँ पर ये ये पॉइंट थोड़ा सा मायने रखेगा कि अगर आप फोर जी भी ले लेते हो, अगले साल तो आपको बदलना ही है, तो फिर आप इसमें चले जाओ। लेकिन अगर आप लॉन्ग ड्यूरेशन में फ़ोन यूज़ करते हो कि एक लंबा जाता है, तो वहाँ पर फिर मैं आपको सलाह दूंगा कि आप इसमें जाओ, क्योंकि ये फाइव जी का सपोर्ट आपको देता है। तो अगर आपके लिए मायने नहीं रखता स्पीड का कि फोर जी फाइव जी, तो आप किसी में भी चले जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन अगर आप मेरे दृष्टिकोण से देखोगे तो मेरा ये ओपिनियन है अपना। तो कमेंट करके बताइएगा कि आपको इस, ये कंपैरिजन कैसा लगा है, ये वीडियो कैसी लगी है, इस बारे में भी अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।